नमस्कार दोस्तों, डॉक्टर्स को भगवान कहा जाता है और डॉक्टर बनने के लिए सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप होता है नीट एग्जाम को क्वालिफाई करना। लेकिन इस बार के नीट एग्जाम में कई सारे धांधली सामने आई है। इसी कारण जो है भारत के कई शहरों में स्टूडेंट्स सड़क पे आ गए हैं और वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं एक बार फिर से नीट एग्जाम के लिए, यानी कि री नीट के लिए। और इवन कई सारे स्टूडेंट जो है वो सुसाइड तक अटेम्प्ट कर चुके हैं। और इसके पीछे क्या कारण है, इस बार का नीट एग्जाम को क्यों स्कैम कहा जा रहा है, साथ ही साथ nta जो कि नेशनल टेस्टिंग एजेंसी है उनके खिलाफ जो लोग क्यों नारेबाजी कर रहे हैं, उनके खिलाफ लोग क्यों हो गए, क्या इसके पीछे वजह, क्या है NEET scam, let's understand it and how it impact you know about it. देखिए, nta द्वारा जो नीट एग्जाम इस साल का कंडक्ट किया गया है उसमें कई सारे इरेगुलरिटी जो है मिली, लेकिन क्या है वो इरेगुलरिटीज, पहले उसे हम समझते हैं। देखिए, सबसे पहले तो ये है कि आप ये समझिए कि मार्किंग स्कीम क्या होता है। देखिए, नीट एग्जाम में जो है 180 क्वेश्चंस होते हैं और सबका जो वेटेज होता है वो 4 मार्क्स ईच। अगर आप 180 इंटू 4 करेंगे तो होता है 720 मार्क्स। लेकिन आप ये चीज़ समझिए, यहाँ पर जो है या तो स्टूडेंट को सिर्फ 720 मार्क्स मिलेंगे, वो तब मिलेगा जब जो है उसके सबके सब 180 क्वेश्चन वो अटेम्प्ट किया है और सबके सब सही हो। और दूसरा सिनेरियो यहाँ पर ये हो सकता है कि उस स्टूडेंट ने सिर्फ 179 ही क्वेश्चन को अटेम्प्ट किया और वो सबके सब सही है और एक क्वेश्चन उसने छोड़ दिया है, तो उस सिनेरियो में जो है उसके पास जो सिर्फ 716 मार्क्स मिलना चाहिए। लेकिन तीसरा और एक सिनेरियो है, वो ये है कि नीट एग्जाम में नेगेटिव मार्किंग भी होती है और माइनस वन मार्क जो है अगर आप किसी क्वेश्चन को रॉन्ग अटेम्प्ट करते हैं उसका जो कट हो जाता है। तो यहाँ पर ये सही समझिए आप कि अगर किसी स्टूडेंट ने जो 179 क्वेश्चन को अटेम्प्ट किया और वो सबके सब सही थे, लेकिन उन्होंने 180 क्वेश्चन को भी अटेम्प्ट किया लेकिन वो गलत निकला, तो उस सिनेरियो में उसके 4 मार्क तो कट ही हो जाएंगे, यानी कि उसको सिर्फ 716 मार्क ही मिलेंगे। ऊपर से जो एक और नेगेटिव मार्किंग जो वो कम हो जाएगा, यानी कि उस सिनेरियो में उसको जो है सिर्फ 715 मार्क्स मिल सकते हैं, यानी कि आप या फिर 715 या फिर 716 या फिर 720 मार्क्स ही मिल सकते हैं। लेकिन इस बार जो है दो स्टूडेंट को जो है 718 एंड 719 मार्क्स मिले, जो कि अगर आप देखेंगे nta का जो रूल है मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन का उसके विरुद्ध जाता है। और ये किस तरीके से nta ने इसको जो है जस्टिफाई किया है उसको हम आगे समझते हैं। साथ ही साथ अगर आज तक अगर आप नीट का इतिहास देखेंगे तो उसमें जो है कभी भी जो है सिर्फ 2 या 3 या फिर 4 ही टॉपर रहे हैं, लेकिन इस बार जो है इतना बड़ा जंप देखने मिला है कि टोटल 67 स्टूडेंट जो है वो एयर वन कंसीडर किए गए हैं, यानी कि 720 मार्क्स मिले, जो कि आप खुद सोचिए कि कैसे हो सकता है, इतना बड़ा जंप कैसे हो सकता है। या तो क्वेश्चन जो है बहुत ज़्यादा इजी आए थे पेपर में, या फिर जो है सच में धांधली हुई है, क्योंकि यहाँ पर यह भी जो है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ आप कंसीडर कर सकते हैं। साथ ही चीज़ और एक चीज़ समझिए कि यहाँ पर जो है जो 62 से लेकर और यहाँ पर जो 69 तक स्टूडेंट जो वो जो है एक ही सेंटर जो हरियाणा का वहां से है। ये इतना बड़ा जो संयोग कह सकते हैं या फिर सच में धांधली वाली जो है इस चीज को आप मान सकते हैं। आप खुद सोचिए ना कि एक ही सेंटर से इतने टॉपर्स कैसे निकल सकते हैं। उसमें से जो छः है वो एयर वन वाले हैं और उसके बाद दो जो है वो एयर 68 एंड एयर 69 है। कैसे हो सकता है ये चीज़? साथ ही साथ दोस्तों ये भी चीज़ आप समझिए कि यहाँ पर जो है ग्रेस मार्क का जो nta कह रहा है कि nta द्वारा ये कहा गया कि हमने जो है कुछ सेंटर्स में, कुछ स्टेट के कुछ सेंटर्स में जो है यहाँ पर कुछ स्टूडेंट को जो है ग्रेस मार्क दिया। ग्रेस मार्क्स इसलिए दिया है क्योंकि उनका जो टाइम जो है कम मिला, वो इसलिए मिला। देखिए यहाँ पर क्या कहा गया nta द्वारा कि कुछ सेंटर्स में जो है उनको जो है रॉन्ग क्वेश्चन सीट मिल गया था और उसके बाद जो है उनसे जब लिया गया तो उसमें टाइम वेस्ट हो गया, इसलिए हम उनके जो एक्यूरेसी के हिसाब से उनको जो है यहाँ पर मार्क्स बढ़ा के दिए। लेकिन इस चीज़ को मैं आगे और चीज़ बताऊंगा कि उन्होंने किस रूल के तहत दिया और कैसे ये जस्टिफाई नहीं होता है। यहाँ पे और एक चीज़ समझिए, देखिए एग्जाम जब हुआ था 5 मई का जो नीट का पेपर था, उससे पहले ही कुछ टेलीग्राम ग्रुप के जो स्क्रीनशॉट वायरल हो गए थे और उस समय भी जो है ये चीज़ जो खबर चर्चा में थी कि नीट का पेपर जो लीक हो गया है, और वो ये था कि टेलीग्राम ग्रुप वाले जो यहाँ पर कह रहे थे कि आप चालीस हज़ार दीजिए 1 और 2 मई को और यहाँ पर जो आप पेपर ले जाइए। साथ ही जब 4 मई आया तो उस दिन जो है ये पेपर का कीमत जो है 5-5 लाख तक पहुंच गया था और सेम क्वेश्चन जो है 5 मई के दिन आया। तो यहाँ पर पेपर लीक की स्थिति पहले से ही थी। और दोस्तों ये बात तो ठीक है, यहाँ पर nta को पहले ही जो यहाँ पर संदर्भ में लेना चाहिए था, लेकिन उन्होंने नहीं लिया। लेकिन यहाँ पर और एक चीज़ है, वो ये पहलू है कि बिहार पुलिस जो है 5 मई वाले पेपर को जो यहाँ पर पकड़ती है और 13 लोगों को जो है गिरफ्तार करती है और उन्होंने कह दिया था कि यहाँ पर जो हमने ये सब चीज़ किया है, फिर nta क्यों कह रहा है कि पेपर लीक नहीं हुआ। देखिए बिहार पुलिस को क्या होता है, उनकी जो इकोनॉमिक ऑफेंस विंग है वो जो 13 लोगों को पकड़ती है, जिसमें 4 तो अभ्यर्थी यानी कि जो कैंडिडेट थे उन्होंने जो एग्जाम देना था उनको जो पकड़ती है, उनके कुछ माता पिता होते उन्हें पकड़ती है, साथ ही साथ जो धांधली करा रहे थे उनको पकड़ती है। तो उनको पकड़ने के बाद भी अगर nta कह रहा है कि कुछ धांधली नहीं हुई तो ये कहां से जस्टिफिकेशन। दोस्तों गोधरा जो कि गुजरात में है, वहां पर एक सेंटर में जहां पर कि नीट का एग्जाम हो रहा था, वहां से पुलिस जो है टोटल 3 लोगों को पकड़ती है, जिसमें से स्वयं एग्जाम का कोऑर्डिनेटर तक था और साथ ही साथ 2 और लोग थे। और उनके ऊपर आरोप ये लगा है कि टोटल 6 स्टूडेंट से 10-10 लाख ईच स्टूडेंट से लिया गया है और उनको ये अश्योरेंस दी गई थी कि जब आप एग्जाम में बैठो तो आप जो ओएमआर शीट को खाली छोड़ देना, बस आप लिखने के यहाँ पर फिल करने का नाटक करना और जैसे ही आप हमारे पास ओएमआर शीट को सबमिट करोगे तो इससे पहले कि वो सील बंद हो जाए, हमारे जो एक्सपर्ट्स हैं वो जो है करेक्ट आंसर्स को जो है ओएमआर शीट में जो है फिल कर देंगे और आपको जो है मार्क्स अच्छे मिलेंगे और आपको जो है गवर्नमेंट कॉलेज में जो एडमिशन इजीली मिल जाएगा। साथ ही साथ गुजरात हाई कोर्ट जो है यहाँ पर 16 अभ्यर्थियों का लिस्ट यहाँ पर पाती है उसी सेंटर से, और ये स्टूडेंट जो है गुजरात के नहीं थे दोस्तों, ये स्टूडेंट थे कई और राज्यों के, झारखंड, ओडिशा, कर्नाटका, एमपी के ये स्टूडेंट थे। देखिए एक्चुअली होता क्या है कि जब हम कोई भी स्टूडेंट जो होते हैं वो जब किसी एग्जाम सेंटर को जो अलॉट करते हैं वो क्या करते हैं कि जो प्रेफरेंस होता है वो जो अपने आसपास की सिटीज़ में देखते हैं। लेकिन आप खुद सोचिए ना, झारखंड से कोई व्यक्ति जो गुजरात क्यों जाएगा एग्जाम देने के लिए, जबकि उसके आसपास कई सारे सेंटर्स हो सकते हैं। उड़ीसा से कोई व्यक्ति क्यों जाएगा, कर्नाटका से क्यों जाएगा, तो ये बहुत ही डाउटफुल है और वो भी उसी सेंटर से पाया गया है। साथ ही दोस्तों ये तो ये बात रही, इवन और वो जो तीन लोग पकड़े गए थे उनके पास जो सात लाख रुपए जो है ये पाया गया। देखिए ये सात लाख जो है एक स्टूडेंट ने दिया था एडवांस के तौर पर, मतलब आप खुद समझिए इवन जो है जो सेंटर होता है वो भी हाईजैक कर लिया जाता है इन लोगों के द्वारा, मतलब इस तरीके की चीटिंग होती है। साथ ही साथ दोस्तों देखिए हुआ क्या है कि पिछले कई वर्षों से जो है 134 जो है ये कट ऑफ जाती थी नीट एग्जाम की, यानी कि उसके ऊपर वाले जो स्टूडेंट थे वो एलिजिबल हो जाते थे किसी ना किसी कोर्स के लिए। लेकिन इस बार जो कट ऑफ जो है वो 164 एंड 164 प्लस गया, यानी कि डायरेक्ट जो है थर्टी मार्क्स का जो यहाँ पर जंप देखने को मिल रहा है। तो ये जो एक बहुत बड़ा जो सिरदर्दी है यहाँ पर स्टूडेंट्स के लिए, और कई सारे स्टूडेंट्स इसके कारण जो है डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। दोस्तों देखिए इवन कई सारे स्टूडेंट जिनका कि मार्क्स ओएमआर शीट के अनुसार जो कम थे, लेकिन जैसे ही nta का यहाँ पर जो रिजल्ट आया nta द्वारा, तब जो है उनके मार्क्स जो है nta की वेबसाइट पर ज़्यादा दिखा। यहाँ पर आप खुद समझिए कि कैसे हो सकता है ये चीज़ें, यहाँ पर ग्रेस मार्क्स से कैसे जो है लोगों को जो फायदा पहुंचाया जा रहा है, या फिर धांधली की जा रही है, या फिर जो यहाँ पर डिजर्विंग कैंडिडेट थे उनको जो है यहाँ पर एडमिशन नहीं मिल पाएगा इन्हीं धांधलियों के कारण। साथ ही साथ दोस्तों एक चीज़ और समझिए, जो nta के ऊपर सबसे ज़्यादा संदेहास्पद विषय को जो जाहिर करता है वो ये है कि चौदह जून को जो है एक्सपेक्टेड डेट था जो नीट का रिजल्ट आने का, हो सकता है एक दिन पहले, दो दिन पहले, या फिर एक दो दिन बाद आता रिजल्ट, या फिर चौदह तारीख को ही आ जाता है। लेकिन ये जो है अपने तय समय से दस दिन पहले ही यानी कि चार जून को ही आ जाता है। और चार जून को तो आप सभी जानते हैं कि देश का सबसे बड़ा मेगा इवेंट हो रहा था, यानी कि लोकसभा चुनाव का जो है यहाँ पर रिजल्ट घोषित हो रहा था, और सबके सभी media houses even social media का भी पूरा ध्यान जो है लोकसभा चुनाव के रिजल्ट पर था। लेकिन nta ने उसी का जो है फायदा उठाया और चार तारीख को रिजल्ट घोषित कर दिया, और उन्हें ऐसा लगा कि शायद लोग भूल जाएंगे, लेकिन ऐसा हुआ नहीं, ये उन्हें बैकफायर कर गया और लोगों ने उनका जो ये षड्यंत्र था शायद उसे भांप लिया। दोस्तों देखिए अपने देश में इतना कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट में जहां पर स्टूडेंट जो है अपने कई सालों का जब तपस्या के बाद जो है नीट जैसे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में जाते हैं और वहां पर कड़ी मेहनत के बाद जो है कुछ कोशिश रहती है उनकी जो किसी तरीके से जो है हमारा जो एम या फिर अन्य मेडिकल के जो प्रोफेशन है वहां पर जो है किसी तरीके से सिलेक्शन हो जाए। लेकिन जैसे ही आप देखते हैं कि इस तरीके से धांधली होती है नीट जैसे बड़े एग्जाम में, जहां पर जो है देश का पूरा भविष्य निर्भर करता है, देश का पूरा हेल्थ केयर सिस्टम जो है निर्भर करता है, वहां पर आप कैसे इसे जस्टिफाई कर सकते हैं, जिसके कारण कई सारे स्टूडेंट जो इस तरह से डिप्रेस्ड हो गए रिजल्ट के बाद, जो उन्होंने सुसाइड को अटेम्प्ट किया, इवन कई लोगों ने तो कमिट कर लिया सुसाइड को। दोस्तों देखिए, ये बात को कोई जस्टिफाई नहीं करता, लोगों को ये सब चीज़ें नहीं करना चाहिए, लेकिन हाँ आप खुद समझिए ना, इतना परिश्रम करने के बावजूद अगर आपके हिसाब से रिजल्ट ना आए और कोई ऐसा स्टूडेंट हो जिसने कुछ पैसों कर देकर उसके सेटिंग के बदौलत उसके अच्छा रिजल्ट आ जाए, तो आपको कैसा लगेगा, आप खुद सोचिए। देखिए सोशल मीडिया तो वहां पर जो सबसे ज़्यादा जो आवाज़ उठाई गई है, अब तो स्टूडेंट जो है फील्ड में आ गए और रोडों पे जो है वो लोग धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। कई सारे भारत के ऐसे शहर हैं जहां पर धरना प्रदर्शन हो रही है और जिसके बाद जो है nta सैटरडे के दिन जो है यहाँ पर जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस करती है और वहाँ पर जो है डायरेक्टर साहब nta के कहते हैं कि हमें जो है पूरा इस चीज़ पर जो है अश्योरेंस है कि कोई पेपर लीक नहीं हुआ है। वो जो इस चीज़ को कह रहे हैं कि पेपर लीक हुआ ही नहीं, वो तो सिर्फ ये चीज़ कह रहे हैं कि जो पंद्रह स्टूडेंट है जिन्हें कि जो यहाँ पर ग्रेस मार्क दिया गया है, अगर लोगों को लगता है कि ऐसा कुछ हुआ है तो हम जो है कमेटी फॉर्म कर रहे हैं यूपीएससी के जो पूर्व डायरेक्टर थे उनके अंडर, और वो जो है यहाँ पर देखेंगे कि उनका क्या रिपोर्ट आता है, जो कि एक वीक के अंदर उनका रिपोर्ट आना है, और उसके बाद जो है हम सिर्फ वो पंद्रह बच्चों को ही एनालाइज करेंगे और सोचेंगे कि उनका मार्क जो है किस तरीके से जो मतलब ग्रेस में दिया गया था उसको किस तरीके से एडजस्ट करना है या फिर उनका जो रिटेस्ट लेना है। लेकिन यहाँ पर स्टूडेंट तो ये कह रहे हैं कि पूरा का पूरा नीट का एग्जाम ही जो है उनका जो रिटेस्ट हो। लेकिन आप देखिए nta के द्वारा साफ-साफ कहा जा रहा है कि ऐसा पेपर लीक हुआ ही नहीं, जबकि बिहार पुलिस हमारे पास सबूत है, साथ ही साथ गुजरात में जो वहां पर जो सेंटर के हाईजैकिंग है उसका सबूत है, टेलीग्राम ग्रुप का सबूत, अब कितने लोगों ने खरीदा उसका तो भाई आपके पास कुछ है नहीं ना, तो आप क्या करोगे जब उन डिजर्विंग स्टूडेंट का आप जो है कैसे जो है हटा सकते हो, खुद सोचिए आप। तो यहाँ पर जो रीनीट की बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और जिसके कारण जो कई सारे जो टीचर्स है, कई सारे कोचिंग संस्थान है, इवन कई सारे स्टूडेंट जो है वो जो अपने अपने पास के हाई कोर्ट या फिर कोर्ट में या फिर इवन जो सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच गए और वहां पर जो पीआईएल दाखिल कर रहे हैं ताकि जो है यहाँ पर नीट एग्जाम के ऊपर सुनवाई हो और रीनीट कराने के लिए nta को जो है यहाँ पर डायरेक्टिव मिले कोर्ट के द्वारा। देखिए nta के डायरेक्टर साहब कहते हैं जो ग्रेस मार्क दिया गया है स्टूडेंट्स को वो दिया गया है जो क्लैट का जो एग्जाम होता है उसके तर्ज पे, मतलब जिस तरीके से स्टूडेंट की एक्यूरेसी होती है उसके हिसाब से दिया गया है, मतलब बाकी के मार्क्स। लेकिन आप खुद सोचिए कि जो क्लैट का एग्जाम होता है वो ऑनलाइन मोड में होता है, जबकि जो नीट का एग्जाम होता है वो ऑफलाइन होता है। यहाँ पर स्टूडेंट जो है वो क्वेश्चन शीट को देखकर ओएमआर जो सीट होती है वहां पर जो वहां पर फिल करते हैं ऑप्शंस को। लेकिन फिर जो है nta कैसे जो है दोनों एग्जाम को, यानी कि क्लैट का एग्जाम और जो नीट का एग्जाम है दोनों को जो इक्वली माप सकता है। साथ ही साथ देखिए क्लैट का जो एग्जाम होता है वो और जो उसका जो प्रोफेशन है, साथ ही साथ यहाँ पर जो नीट यानी कि जो डॉक्टर का प्रोफेशन है वो कितना अलग है, आप खुद सोचिए ना। यहाँ कितने व्यक्ति का जो है भविष्य निर्भर करता है हेल्थ केयर सिस्टम के कारण। अगर ऐसे लोग जो है जिनको आप बढ़ावा मिल गया nta के द्वारा और वो हेल्थ केयर सिस्टम में जाते हैं तो क्या ही उपद्रव मचाएंगे, आप खुद सोचिए। तो मतलब दोनों का यानी कि क्लैट का और जो है नीट का, दोनों का ऐसा कंपैरिजन करके nta जो यहाँ पर क्लैट के फॉर्मूले पे ग्रेस मार्क्स दे रही है। दोस्तों एक चीज आप समझिए कि यहाँ पर जो है सिर्फ स्टूडेंट का ही नहीं बुरा हो रहा है, हम इंडियन सभी का जो है बुरा हो रहा है। हम सभी जानते हैं कि हमारे देश में पहले से डॉक्टर्स की कमी है, हम नहीं चाहते कि डॉक्टर्स की कमी हो, लेकिन हाँ आप खुद सोचिए कि आप अगर हॉस्पिटल जाए और कोई ऐसा स्टूडेंट या फिर कोई ऐसा डॉक्टर मेडिकल प्रोफेशनल हो जो कि यहाँ पर अपने मेहनत के बदौलत नहीं बल्कि पैसा के बदौलत पहुंचा हो और जो है इवन उसको सीपीआर देने नहीं आता हो, इवन जब वो आपको सीपीआर दे रहा हो तो आपके पसली तोड़ दे, इस तरीके से भी जो खबर आती है दोस्तों, आप खुद सोचिए कि ऐसे लोग अगर आ गए हेल्थ केयर सिस्टम में तो देश का क्या होगा। इवन इसलिए तो कई सारे जो नेता है हमारे देश के वो विदेश जाते हैं, कई सारे जो हमारे देश के अमीर लोग वो विदेश जाते हैं। क्यों? हमारे देश में क्या हेल्थ केयर सिस्टम नहीं है क्या? हमारे देश में इतने बड़े बड़े प्राइवेट हॉस्पिटल्स नहीं है क्या? लेकिन इसलिए नहीं जाते हैं क्योंकि हमारे देश में सच में, मैं सभी को नहीं कह रहा हूं, कई सारे तो मतलब इतने हाई क्वालिटी के डॉक्टर्स हैं जैसे कि बाहर के लोग भी आते हैं, लेकिन हाँ ऐसे कई सारे डॉक्टर सिस्टम में घुस चुके हैं पहले से ही जो कि डिजर्विंग नहीं थे। अब अगर इस तरीके से nta उनको और ज़्यादा बल देगी तो क्या ही होगा, हमारा हेल्थ केयर सिस्टम कैसे चरमराएगा, आप खुद ही सोचिए। इवन अब तो nta के ऊपर जो पूरा सवाल खड़ा होता है कि nta जो है यहाँ पर किस दबाव में या फिर किस चीज को छुपाने के कारण जो है 4 जून के दिन जो रिजल्ट घोषित की, क्यों nta कह रहा है कि पेपर लीक हुआ ही नहीं, जबकि सब जानता है ये जो है कोई भी व्यक्ति कह सकता है यहाँ पर पेपर लीक का मुद्दा था, यहाँ पर बिहार पुलिस के पास जो है यहाँ पर जो है पूरा सबूत है, तो किस बुनियाद पर ऐसा कहा जा रहा है nta द्वारा? ये पूरा का पूरा सवाल जो है nta से है। और यहाँ पर देखिए बिल्कुल आप समझिए re neet होना चाहिए, और देखिए लगता भी कुछ ऐसा ही है क्योंकि जिस तरीके से लोग द्वारा जो है कोर्ट में अप्रोच किया जा रहा है और जो nta का जो रवैया रहा है उनके द्वारा जो जस्टिफिकेशन दी जा रही है कि हम सिर्फ वो 1563 लोगों को एनालाइज करेंगे, बाकी लोगों जो जिनका की सीट मिला है तो उनका जो एडमिशन जो है वो अपने तरीके से नॉर्मली हो जाएगा। ये जो बहुत ही संदेहास्पद है, ऐसा नहीं होना चाहिए। आप देखते हैं कि आगे क्या होता है, लेकिन हाँ ये जो है हमारे एजुकेशन सिस्टम हो या फिर हमारे देश का जो हेल्थ केयर सिस्टम हो उस पर ये बहुत बड़ा धब्बा हो सकता है।